हे एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में, जिसमें कि हम डिस्कस करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 14 को। तो क्वेश्चन नंबर 14 इसमें डिस्कस करेंगे और ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। तो देखो, चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को हम सोल्व करना। तो इसमें क्या करेंगे, देखो ये वन माइनस एक्स ऐसे ही लिखा और ये वन बाई टू हम इसकी पावर लिख लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे इस अंदर वाली टर्म में। तो इसकी मल्टीप्लाई जब वन के साथ होगी तो ये x की पावर वन बाई टू ही आएगा, और इसके साथ होगी तो हम इसको ऐसे लिख देंगे इंटू एक्स की power one by two d x. और हमें पता है जहाँ पे कोई पावर नहीं होती उसको हम वन लिखते हैं। ये पावर आपस में ऐड हो जाएगी, x की power one by two d x minus और ये वन और ये हाफ। तो हमें पता है one plus one upon two अगर हम करेंगे अपॉन वन करके एलसीएम आ जाएगा टू, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू, ठीक है। तो ऐसे ही अब यहाँ पे x की पावर क्या लिख लेंगे, three by two d x. अब इंटीग्रेट करेंगे तो we know that क्या होगा, सबसे पहले इसमें प्लस वन आ जाएगा और इसी से ही इसमें डिवाइड होगा, माइनस ऐसे ही थ्री बाई टू में भी प्लस वन आ जाएगा और इसी से ही डिवाइड होगा और प्लस सी, ठीक है। बस अब क्या करना था, अब इसके बाद में देखो ये कितना होगा, ये तो थ्री बाई टू हो जाएगा और नीचे भी थ्री बाई टू होगा। जो वो थ्री बाई टू है ये टू ऊपर चला जाएगा तो क्या होगा, टू अपॉन थ्री। सेम ऐसे इसमें, इसमें क्या हो जाएगा, फाइव बाई टू इसकी पावर, और नीचे भी फाइव बाई टू आएगा, वो टू ऊपर चला जाएगा और अपॉन में क्या आएगा, फाइव प्लस सी। तो ये जो है ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।